जी हां दोस्तों, इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज के बीच खेला गया पहला T20 मुकाबला टीम इंडिया ने शानदार जीत दर्ज करी अपने बल्लेबाजों के दम पर। गेंदबाजी बेहतरीन रही, बल्लेबाजी बेहतरीन रही और रोहित शर्मा की तूफानी पारी देखकर हर कोई दंग रह गया। दोस्तों जिस तरीके से फर्स्ट T20I मुकाबले में टीम इंडिया ने प्रदर्शन दिखाया, साफ पता चल रहा है कि टीम इंडिया की T20 world cup को लेकर तैयारियां जोरों शोरों पर है। बात करेंगे इस पूरे मुकाबले की, किस तरीके से Ravi Bishnoi की एक जो कैच छूटी थी वो काफी दिक्कत पैदा कर सकती थी अगर टीम इंडिया इस मुकाबले में हारती, क्योंकि Nicholas Pooran जैसा खतरनाक बल्लेबाज का कैच लपक कर छक्के की बाउंड्री को रॉप से पांव से छुआ देना मतलब बहुत बड़ी गलती थी। लेकिन कहीं ना कहीं गेंदबाजों ने संभाल लिया और बल्लेबाजों ने तो क्या लाजवाब बल्लेबाजी करी। आज दिल खुश हो गया दोस्तों भारतीय टीम की बल्लेबाजी देखकर, खासकर Suryakumar Yadav, Venkatesh Iyer, Rohit Sharma, Ishan Kishan सब ने लाजवाब बल्लेबाजी करी। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के आपको पूरे मैच का हाईलाइट देते हैं, क्या कुछ मैदान पर घटा, किस तरीके से दोस्तों Suryakumar Yadav और Venkatesh Iyer ने मैच काफी देर पहले ही खत्म कर दिया। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पा सके। आप सभी को बता दें इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज के बीच दोस्तों सीरीज जारी है। ओडीआई की तीनों मैच जीतकर टीम इंडिया ने शानदार अपनी दावेदारी ठोकी और सीरीज जीत ली ओडीआई की। लेकिन T20 series जीतने के लिए दोस्तों वेस्ट इंडीज ने भी दावेदारी जरूर पेश की। आज जो मुकाबला रहा कांटे की टक्कर का तो नहीं कहेंगे, लेकिन हाँ वेस्ट इंडीज भी थोड़ी बहुत दमखम दिखाती नजर आई। बता दें दोस्तों किस तरीके से आज जो कप्तान रोहित शर्मा थे और दूसरी तरफ कप्तान Kieron Pollard थे, दोनों की कप्तानी में काफी जमीन आसमान का अंतर देखने को मिला। जहां एक तरफ रोहित शर्मा दोस्तों दो स्पिनर के साथ तो उतरे ही उतरे, लेकिन उनके पास एक पार्ट टाइमर गेंदबाज भी बेहतरीन था। तो वहीं वेस्ट इंडीज की बात करें, उनकी बल्लेबाजी में काफी गहराई थी लेकिन गेंदबाजी में उतनी धार नहीं थी कि 158 रन जितना यहां पर स्कोर डिफेंड कर सके। और खासकर टॉस ऐसे मैदान पर बहुत ज्यादा बड़ी भूमिका अदा करता है और वो साफ दिखा भी, क्योंकि वेस्ट इंडीज ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 157 रन 7 विकेट के नुकसान पर बनाए, तो टीम इंडिया ने 162 रन 4 विकेट के नुकसान पर बना दिए दोस्तों 18.5 ओवर में, यानी कि 7 गेंद पहले टीम इंडिया ये मुकाबला जीत चुकी थी। अब आप सभी को जानकारी दें कि क्या कुछ मैदान पर घटा। सबसे पहले दोस्तों शुरुआत से जानकारी देते हैं, ईडन गार्डन कोलकाता का ये शानदार मैदान, जहां अहमदाबाद के मैदान पर ओडीआई मुकाबले हुए थे, तो T20 के तीनों मुकाबले इस कोलकाता के ईडन गार्डन मैदान पर ही होने हैं। अब पहला मुकाबला हुआ दोस्तों ठीक शाम 7 बजे मैच शुरू हुआ। पहली गेंद डाली गई, 6:30 बजे टॉस हुआ था। टॉस के वक्त रोहित शर्मा ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और पहले T20I match की यहां पर प्लेइंग 11 भी अनाउंस करी, जहां पर ईशान किशन नजर आए रोहित शर्मा के साथ ओपनिंग में, क्योंकि केएल राहुल दोस्तों इंजर्ड है, हैमस्ट्रिंग चोट की वजह से वो सीरीज से बाहर हो चुके हैं। ईशान किशन ओपनिंग में रोहित शर्मा के साथ नजर आए, तो वहीं Rishabh Pant को वाइस कैप्टनशिप की भूमिका सौंपी गई।
नंबर 3 पर एज यूजुअल Virat Kohli देखने को मिले, नंबर 4 पर Suryakumar Yadav, नंबर 5 पर Rishabh Pant, नंबर 6 पर अच्छी बात यह है दोस्तों कि Deepak Hooda ने अच्छा किया था, लेकिन Venkatesh Iyer को यहां पर जगह मिली। Deepak Chahar भी नजर आए, Bhuvneshwar Kumar ने वापसी करी, Harshal Patel T20 का बेहतरीन गेंदबाज और बल्लेबाज नजर आया, Ravi Bishnoi ने आज डेब्यूट किया, उनके लिए काफी यादगार रहेगा ये मैच। Yuzvendra Chahal नजर आए, काफी लंबे समय बाद T20 में वापसी करी चहल ने। वहीं वेस्ट इंडीज की प्लेइंग 11 की बात करें तो Brandon King, Kyle Mayers, Nicholas Pooran, Rovman Powell, Kieron Pollard, Roston Chase, Romario Shepherd, Akeal Hosein, Odean Smith, Fabian Allen और Sheldon Cottrell हमें देखने को मिले। तो टीम वेस्ट इंडीज पहले बल्लेबाजी करने उतरी, 157 रन 7 विकेट के नुकसान पर बनाई, जहां पर Brandon King और काइली मेयर्स दोस्तों बल्लेबाजी करने के लिए उतरे ओपनिंग में। 5 गेंदों में 4 रन बनाए Brandon King ने, एक चौके की मदद से Bhuvneshwar Kumar ने उनका विकेट ले लिया था, Suryakumar Yadav ने कैच पकड़ी थी। वहीं Kyle Mayers ने दोस्तों 24 गेंदों पर 31 रन 7 चौके की मदद से मारे, 129 का उनका स्ट्राइक रेट था, लेकिन चहल ने उनका LBW out करके उनको चलता कर दिया था। Nicholas Pooran ने तबाही बचाई दी थी दोस्तों मैदान पर, बल्लेबाजी जबरदस्त करी थी Nicholas Pooran ने, लेकिन एक समय ऐसा था जब Yuzvendra Chahal अपना 7वां ओवर लेकर आए थे मैच का और पहली ही गेंद डाली थी, Nicholas Pooran ने बहुत लंबा शॉट घुमा दिया था बाउंड्री पर। डीप मिड ऑन की तरफ दोस्तों शॉट था, जहां पर Ravi Bishnoi फील्डर के तौर पर तैनात थे, कैच पकड़ ली थी, लेकिन वो कैच दोस्तों जाते जाते बाउंड्री से उनका पांव छू गया था, इसलिए वो छक्का हो गया था। तो Nicholas Pooran को वहां पर जीवनदान मिलता, लेकिन दूसरे छोर से Roston Chase और Rovman Powell का दोस्तों विकेट 11वें ओवर में खुद Ravi Bishnoi चटकाते ताकि कोई ज्यादा बड़ी तबाही ना मचाए। Roston Chase 10 गेंदों में 4 रन बनाकर आउट होते हैं, Ravi Bishnoi उनको LBW out करते हैं। वह Rovman Powell 3 गेंदों पर 2 रन बनाकर आउट होते हैं, Ravi Bishnoi उनको चलता करते हैं, Venkatesh Iyer कैच पकड़ते हैं। 10वें ओवर के बाद यहाँ 11वें ओवर की दूसरी गेंद 72 रन पर Roston Chase आउट होते हैं, वहीं 5वीं गेंद पर होते हैं Rovman Powell आउट। तो कुल मिलाकर दोस्तों ये निराशा भरा रहता है, लेकिन Akeal Hosein आते हैं बल्लेबाजी करने के लिए Nicholas Pooran का साथ देने के लिए। Akeal Hosein भी 12 गेंदों पर 10 ही रन बना पाते हैं एक छक्के की मदद से, वो भी कुछ खास कर नहीं पाते। उसके बाद कप्तान पोलार्ड आते हैं, लेकिन दूसरे छोर से अब Nicholas Pooran 50 कंप्लीट कर लेते हैं और 43 गेंदों पर 61 रन 4 चौके 5 छक्के की मदद से मार के जाते हैं 141 के स्ट्राइक रेट से। Harshal Patel उनका विकेट चटकाते हैं, कैच पकड़ते हैं पूर्व कप्तान कोहली। और Kieron Pollard यहां पर 19 गेंदों पर 24 रन बनाते हैं, 2 चौके 1 छक्के की मदद से। Odean Smith का मैच के फर्स्ट इनिंग के आखिरी गेंद पर गिर जाता है विकेट, कैच पकड़ते हैं Rohit Sharma, वो लाजवाब कैच होती है दोस्तों। 4 गेंदों पर 4 रन बनाकर Odean Smith भी आउट हो जाते हैं। Harshal Patel 2 विकेट चटकाते हैं, Ravi Bishnoi 2 विकेट चटकाते हैं, भुवनेश्वर, Deepak Chahar और चहल एक एक विकेट चटकाने में कामयाब रहते हैं। तो 157 रन बनाती है वेस्ट इंडीज पहले बल्लेबाजी करते हुए 7 विकेट के नुकसान पर। अब 158 रन टीम इंडिया को 120 गेंदों में बनाने थे। Rohit Sharma और Ishan Kishan की ओपनिंग पार्टनरशिप उतरती है, लेकिन धमाकेदार बल्लेबाजी करते हैं कप्तान Rohit Sharma.
19 गेंदों पर 40 रन की लाजवाब ताबड़तोड़ बल्लेबाजी, 4 चौके 3 छक्के, यानी कि 34 रन तो वो सिर्फ चौके छक्के से ही बना लेते हैं। Roston Chase जब उनका विकेट लेते हैं तब 8वें ओवर की तीसरी गेंद होती है और 64 रन पर पहला विकेट गिरता है रोहित शर्मा के रूप में। Odean Smith पकड़ते हैं रोहित शर्मा का कैच और आउट हो जाते हैं रोहित शर्मा कप्तानी पारी खेलकर। उसके बाद दोस्तों ईशान किशन और विराट कोहली की ओर निगाहें होती है, लेकिन रोहित शर्मा की ये पारी बहुत ही ज़्यादा उम्दा थी और छक्के तो बहुत लाजवाब थे। हिटमैन के नाम से क्यों जाने जाते हैं ये मैच देखकर पता चल गया। ईशान किशन और विराट कोहली के बीच छोटी सी पार्टनरशिप हुई, जहां 64 रन पर पहला विकेट गिरा, वहीं 93 रन पर आता है दूसरा विकेट ईशान किशन के रूप में। 12वें ओवर के आखिर में दोस्तों ईशान किशन आउट होते हैं। 42 गेंदों में 35 रन बनाकर 4 चौके की मदद से ईशान किशन आउट होते हैं। Roston Chase उनका विकेट लेते हैं, कैच पकड़ते हैं Fabian Allen. अब दूसरे छोर से विराट कोहली अच्छी बल्लेबाजी कर ही रहे होते हैं, वो भी बेहतरीन 2 चौके लगा एक चौका लगाते हैं, लेकिन 13 गेंदों में 17 रन बनाकर विराट कोहली भी जल्दी आउट हो जाते हैं। मौका था कि यहां पर मैच अंत करे चेज मास्टर विराट कोहली तो वैसे ही कहे जाते हैं। 130 का स्ट्राइक रेट था, लेकिन Fabian Allen उनका विकेट लेते हैं, कैच पकड़ते हैं Kieron Pollard. वहीं Rishabh Pant की बात करें तो 8 गेंदों पर 8 रन बनाकर वो भी Sheldon Cottrell के हाथों आउट हो जाते हैं, लेकिन उसके बाद Suryakumar Yadav और Venkatesh Iyer अकेले दम पर यहां पर पारी का यहां पर मैच अंत कर देते हैं। दोस्तों आप सभी को बताएं किस तरीके से Suryakumar Yadav और Venkatesh Iyer के बीच करीब करीब 44 रन की धमाकेदार पार्टनरशिप होती है दोस्तों, जिसमें अगर बात करें Suryakumar Yadav ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते ही करते हैं। 18 गेंदों पर 34 रन Suryakumar Yadav नाबाद बनाते हैं, 5 चौके 1 छक्के की मदद से। और सबसे खूबसूरत बात, आज Venkatesh Iyer को गेंदबाजी भी दी गई थी, एक ओवर दिया गया, उन्होंने 4 रन दिए थे और बल्लेबाजी में भी उनको मौका मिला तो उन्होंने नाबाद बल्लेबाजी करी अंडर प्रेशर। 13 गेंदों पर 24 रन बनाए, 2 चौके 1 छक्के की मदद से 184 का उनका स्ट्राइक रेट था। तो नंबर छठे पर आकर Venkatesh Iyer ने बल्लेबाजी बहुत जबरदस्त की। तो Venkatesh Iyer और Suryakumar Yadav के बीच जो 44 रन की पार्टनरशिप हुई उसके दम पर टीम इंडिया ने यह मुकाबला अपने नाम कर लिया। लेकिन आखिर में दोस्तों जो विनिंग शॉट था ना, वो कुल मिलाकर जो शॉट था बहुत ही लाजवाब शॉट था दोस्तों। वो कह सकते हैं जो छक्का जड़ा था ना Venkatesh Iyer ने, वो देखकर दिल खुश हो गया था दोस्तों, क्योंकि 3 मैचों की सीरीज है, एक मैच जीत चुकी है और Venkatesh Iyer 6 विकेट से मतलब टीम इंडिया जीती जीती, लेकिन छक्का जो जड़ा वो बड़ा खूबसूरत था दोस्तों Fabian Allen की गेंद पर। वो ओवर ही बड़ा शानदार था क्योंकि उस ओवर में 13 रन आए थे, लेकिन वो छक्का बहुत यादगार रहेगा Venkatesh Iyer के नजरिए से कि पहली बार अपने बल्ले से मैच जिता रहे और वो भी विनिंग शॉट छक्के के रूप में। तो क्या ही तारीफ करें यहाँ पर इस युवा खिलाड़ी की। गेंदबाजों की बात करें वेस्ट इंडीज़ की, तो गेंदबाजी में उतनी धार देखने को नहीं मिली दोस्तों वेस्ट इंडीज़ की, क्योंकि 4 विकेट चटकाने में भले कामयाब रही, लेकिन Roston Chase ने बेहतरीन गेंदबाजी करी। 4 ओवर में 14 रन देते हुए 2 विकेट चटकाई। वहीं Fabian Allen ने 2 ओवर के अंदर 23 रन देते हुए 1 विकेट चटकाया और Sheldon Cottrell ने 4 ओवर में 35 रन देते हुए 1 विकेट चटकाया। Romario Shepherd, Odean Smith, Akeal Hosein जैसे यहां पर खिलाड़ी खाली हाथ रह गए। जो इंग्लैंड के दौरान सीरीज में चमक रहे थे वो यहाँ पर आके सब बुझ गए सितारे। Jason Holder दोस्तों इस मुकाबले में नहीं खेले तो टीम इंडिया के लिए थोड़ी राहत की सांस ये थी। शिमरन हेटमायर सीरीज से पहले बाहर हो गए तो थोड़ी राहत की सांस ये भी थी। लेकिन कुल मिलाकर दोस्तों टीम इंडिया कहीं ना कहीं केएल राहुल नहीं खेले, उनकी कमी नहीं खेली। शिखर धवन नजर नहीं आए, उनकी कमी नहीं खली। जसप्रीत बुमराह, शमी, सिराज और अश्विन, इनकी कमी नहीं खलने दी। रोहित शर्मा की कप्तानी में दिल खुश हो रहा मैच देखकर। लगातार टीम इंडिया मैच जीतती आ रही है। न्यूजीलैंड के साथ तीनों मैच जीते थे हम, तीनों मैच वेस्ट इंडीज के साथ सीरीज में जीता और ये चौथा मैच भी जीत चुके हैं। तो मतलब लगातार टीम इंडिया वेस्ट इंडीज के खिलाफ जीत रही है और अगला मुकाबला जीतते ही T20 की सीरीज भी अपने नाम कर लेगी। अगले मुकाबले की जानकारी दे तो 18 फरवरी ठीक 6:30 बजे होगा टॉस, 7 बजे पहले गेंद डाली जाएगी। Star Sports Network, Disney plus Hotstar app पर आप मुकाबला लाइव देख सकते हैं। आज के मुकाबले के हाईलाइट में टोटल सबसे जो खास बात थी दोस्तों, एक तो वो रोहित शर्मा ने जो कैच पकड़ी थी वो बहुत खूबसूरत थी। पीछे भागते हुए कैच पकड़ना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन वो जो कैच था उसको बड़ा आसान बनाया और Odean Smith का कैच पकड़ा। उसके बाद Ravi Bishnoi का वो कैच जो पकड़ा था लेकिन छक्के की बाउंड्री पर रोप छू गया था पाँव पे, तो मतलब वो दोस्तों एक टर्निंग पॉइंट हो सकता था, लेकिन टीम इंडिया की गेंदबाजी और बल्लेबाजी ने मैच को संभाल लिया। उसके बाद Venkatesh Iyer का लगाया गया शानदार छक्का कौन भूल सकता है दोस्तों, वो छक्का यादगार रहने वाला। और Suryakumar Yadav की ताबड़तोड़ बल्लेबाजी शुरुआत में आती उन्होंने चौके लगाए थे 2 बैक टू बैक, तो वो भी दिल खुश कर देने वाली पारी थी। ये तो दोस्तों इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज का पहले मुकाबले का पूरा हाईलाइट। दूसरा मुकाबला आपको 18 तारीख को देखने को मिलेगा। उम्मीद करते हैं आपको सारी जानकारी पसंद आई होगी। Next9sports की रिपोर्ट।